हेलो एवरीवन, आज जो हम कंपैरिजन कर रहे हैं वो दो बहुत ही अच्छी लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज के पेंशन प्लान के कंपैरिजन के बीच में है। यह है आपका एलआईसी का Jeevan Shanti pension plan versus ICICI Prudential का गारंटीड पेंशन प्लान। दोनों ही मार्केट में लीडर्स कंपनी है और बहुत ही अच्छी इंश्योरेंस कंपनी है और ये दोनों प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे हैं। आज हम आपको इन दोनों प्रोडक्ट्स का कंपैरिजन देंगे। देखिए, हमारी कंट्री में पेंशन की प्लानिंग बहुत ही कम की जाती है और जो लोग करते भी हैं वो ज़्यादातर देखा जाता है कि वो अपने अमाउंट को फिक्स डिपॉजिट में रखते हैं और उससे जो इनकम आती है उससे मंथली एक्सपेंसेस को मेंटेन करते हैं। और जिस हिसाब से पिछले कुछ सालों में फिक्स डिपॉजिट के रेट डाउन गए हैं, उस हिसाब से फिक्स डिपॉजिट पे डिपेंड रहना काफ़ी रिस्की हो सकता है। सो मार्केट में इस तरह के प्लान हमारी पेंशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को काफ़ी हद तक सॉल्व कर रहे हैं। सो कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। एंट्री एज दोनों ही प्रोडक्ट में आपकी 30 इयर्स है। मैक्सिमम एंट्री एज आपकी जीवन शांति में 79 इयर्स है, जबकि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में अलग-अलग वेरिएंट में अलग-अलग एंट्री एज है, जो कि हम स्क्रीन पे डाल रहे हैं। आप स्टॉप करके चेक कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पेंशन टाइप की बात करें तो दोनों ही प्रोडक्ट में आपका Immediate ANNUITY यानी कि अभी से भी पेंशन लेना आप स्टार्ट कर सकते हैं, प्लस DEFERRED ANNUITY यानी कि कुछ समय के बाद भी आप पेंशन लेना स्टार्ट कर सकते हैं। मोड ऑफ पेमेंट दोनों ही प्रोडक्ट में सिंगल है, मींस जो भी आपको इन्वेस्टमेंट करनी है वो वन शॉट में करनी है। डेफरमेंट टाइम आपका आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में एक साल से दस साल है, जबकि एलआईसी में यह एक साल से बारह साल तक available है। मिनिमम ANNUITY की बात करें तो आपकी इतनी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए कि साल में आपकी बारह हज़ार पेंशन कम से कम बने। बट एलआईसी के जीवन शांति प्लान में अगर कोई डिसेबल है तो वह मिनिमम पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की कोई भी लिमिट नहीं है।
मोड ऑफ ANNUITY यानी कि आपको अपनी पेंशन किस मोड में चाहिए, मंथली मोड में, क्वार्टरली मोड में, हाफ ईयरली और ईयरली, जो कि दोनों ही प्रोडक्ट्स में available है। दोनों ही कंपनीज ये फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। बट आपको ध्यान ये रखना है कि जब मंथली मोड में या क्वार्टरली मोड में जाता है तो आपको पेंशन थोड़ी कम मिलेगी। सो ईयरली मोड ही सेलेक्ट करें। दोनों ही प्रोडक्ट में आपका सिंगल और जॉइंट लाइफ दोनों ही ऑप्शन available हैं। डेथ बेनिफिट की अगर बात करें तो कल को अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ होती है तो परचेज प्राइस का 105% या accrued additional benefit plus purchase price, इनमें से जो भी ज़्यादा होगा वो नॉमिनी को पे कर दिया जाएगा। LIC इसमें एक ऑप्शन और प्रोवाइड करता है कि डेथ की सिचुएशन में अगर नॉमिनी अपनी इन अमाउंट को किसी भी मोड में ले सकता है, जो कि 5 साल, 10 साल और 15 साल के बीच में हो सकता है। वो मंथली मोड में भी जा सकता है और ईयरली मोड में भी जा सकता है। एग्जाम्पल, अगर 10 लाख रुपए पे किया था और पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो नॉमिनी उसको 5 साल में भी ले सकता है, 10 साल में भी और 15 साल में भी, जो कि मंथली मोड में भी ले सकता है। जबकि icici prudential में यह ऑप्शन available नहीं है। दोनों ही कंपनीज एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करने पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंटरेस्ट का बेनिफिट देती हैं। अगर आप LIC की पॉलिसी को ऑनलाइन खरीदते हैं तो 2% का एक्स्ट्रा रिबेट आपको मिलता है। अब बात करते हैं पेंशन के बारे में कि कौन-कौन सी कंपनियां किस हिसाब से पेंशन पे करती हैं। LIC के पास सिर्फ दो वेरिएंट available हैं, जो कि आपका single life with return of purchase price है, यानी कि आपको पेंशन मिलती रहेगी और कल को आपकी डेथ की सिचुएशन में आपके नॉमिनी को जो भी आपका परचेज प्राइस है वो पे कर दिया जाएगा। दूसरा है आपका single plus joint life with return of purchase price, यानी कि आपकी डेथ की सिचुएशन में आपकी वाइफ को पेंशन मिलती रहेगी और उनके ना होने की सिचुएशन में नॉमिनी को पूरा रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस दे दिया जाएगा। जबकि icici prudential में यह eight type of annuity option available कराता है, जो कि हम स्क्रीन पे डाल रहे हैं और सबको वन बाय वन एक्सप्लेन भी कर रहे हैं। जो सबसे यूनिक पॉइंट्स हैं वो है आपका immediate annuity for life with return of premium at 80 years.
यानी कि जो भी आपकी पेंशन आपके इन्वेस्टमेंट के हिसाब से डिसाइड होती है वो आपको रेगुलर मिलती रहेगी और जो भी आपने अमाउंट पे किया है वो 80 इयर्स की एज में आपको वापस मिल जाएगा और आपकी आगे भी पेंशन कंटिन्यू रहेगी। दूसरा ऑप्शन है आपका immediate annuity for life with return of purchase price from 80 years 50 percent, यानी कि जो भी आपने इन्वेस्टमेंट की है उसका 50 परसेंट आपको 80 इयर्स की एज में मिल जाएगा और बाकी का जो 50 परसेंट है वो डेथ की सिचुएशन में नॉमिनी को पे कर दिया जाएगा और आपकी जो पेंशन है वो कंटिन्यू रहेगी। यानी कि आपकी पेंशन 80 इयर्स तक चलती रहेगी। अगर आप अलाइव हैं तो 80 इयर्स में आपको 50 परसेंट आपको पेमेंट भी मिल गया, उसके बाद भी पेंशन चलती रहेगी और डेथ की सिचुएशन में जो भी आपका परचेज प्राइस था वो आपके नॉमिनी को पे कर दिया जाएगा। थर्ड पॉइंट है आपका immediate annuity for life with return of purchase from age 76, यानी कि जो आपकी पेंशन डिसाइड हुई है वो तो आपको मिलती ही रहेगी, प्लस 76 की एज में आपको 5 परसेंट एक्स्ट्रा आपको परचेज प्राइस का हर साल पेंशन के साथ आपको मिलता रहेगा। और अगर पैसे पूरे होने से पहले अगर डेथ होती है तो जो भी रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस है वो नॉमिनी को पे कर दिया जाएगा। DEFRED ANNUITY में भी आपके दो ऑप्शन available हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका annuity for life with return of purchase with single और joint life, यानी कि आप अपने लिए ANNUITY जो सेलेक्ट करते हैं वो सिंगल भी ले सकते हैं, joint लाइफ भी ले सकते हैं with return of purchase price. दूसरा ऑप्शन है आपका deferred annuity for life with return of purchase price on critical illness और परमानेंट डिसेबिलिटीज। कल को अगर पॉलिसी होल्डर को कोई परमानेंट डिसेबिलिटी होती है या कोई क्रिटिकल डिजीज होती है जो इनकी लिस्टेड है, सो जो भी आपने अमाउंट पे किया है वो आपके, आपको मिल जाएगा, अपनी लाइबिलिटी को आप मैनेज कर सकते हैं। इस पेंशन के लिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल बहुत सारी वैरायटी पॉलिसी होल्डर को देती है, जो कि एक अच्छा ऑप्शन है। एलआईसी में सिर्फ दो ऑप्शन available हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो है आपका टॉपअप। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में अगर आपको लगता है कि आपकी पेंशन कम है तो आप बीच में पैसा एक्स्ट्रा ऐड करके अपनी पेंशन को इंक्रीज कर सकते हैं, जो कि आपका IMMEDIATE और DEFERRED ANNUITY दोनों में ही available है।
जबकि यह ऑप्शन आपका एलआईसी में available नहीं है। Loyalty booster for existing clients, ICICI Prudential एक परसेंट का एक्स्ट्रा बेनिफिट देती है पेंशन पे अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के लिए। एग्जाम्पल, अगर आपका नया कोई कस्टमर है तो अगर उसकी पेंशन एक लाख अठारह हज़ार छः सौ सत्तर रुपये बनती है तो एग्जिस्टिंग कस्टमर की वही एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये पेंशन होगी। यह ऑप्शन आपका एलआईसी में available नहीं है। सरेंडर वैल्यू आपका दोनों ही प्रोडक्ट में तीन साल से पहले 75 percent return of purchase price है, जबकि तीन साल के बाद आपका 90 परसेंट सरेंडर वैल्यू है, जो कि दोनों ही प्रोडक्ट में सेम है। एलआईसी के जीवन शांति प्लान में आप तीन महीने के बाद लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं एक पैंतीस साल के इंसान का जो अपने लिए पेंशन लेना चाहते हैं। अगर वह इंसान 20 लाख रुपए एलआईसी के जीवन शांति प्लान में इन्वेस्ट करता है 10 साल के डेफरमेंट वेटिंग पीरियड पे, तो उनकी जो पेंशन बनेगी वो दो लाख सात हज़ार रुपये ईयरली बनेगी। हाफ ईयरली एक लाख एक हज़ार तीन सौ बहत्तर होगी, क्वार्टरली पचास हज़ार एक सौ चौवन और मंथली सोलह हज़ार पाँच सौ इकतालीस होगी, जबकि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में यह दो लाख छः हज़ार छः सौ तिरतालीस रुपये होगी। सो आप देख सकते हैं कि इंटरेस्ट के लिहाज से दोनों प्रोडक्ट ऑलमोस्ट सेम है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। सो ये था एक कंपैरिजन दोनों ही प्रोडक्ट के बीच में। लाइक कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जो अपने लिए पेंशन प्लान देख रहे हैं। ऐसे यूज़फुल वीडियोस हम लोग लाते रहते हैं, सो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you for watching.